बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम irony को पढ़ेंगे। Irony क्या होती है? स्टूडेंट्स, कहीं आपने बोर्ड लगा देखा होगा कि यहाँ कूड़ा फेंकना मना है, तो आप एक्सपेक्ट करते हैं कि डेफिनेटली वहाँ पे काफ़ी हद तक सफाई होगी, वहाँ कूड़ा कोई नहीं फेंकेगा। लेकिन जब आप देखें कि वहाँ तो लोग बहुत ज़्यादा कूड़ा फेंक चुके हैं और फेंक रहे हैं, तो क्या होगा? आपने एक्सपेक्ट कुछ किया था लेकिन रियलिटी उससे बिल्कुल ऑपोजिट निकली, यानी कि आपकी एक्सपेक्टेशन और रियलिटी में डिफरेंस आ गया। Students, look at this picture. यहाँ नो बर्ड का साइन लगा हुआ है, लेकिन इसके बिल्कुल ऊपर एक परिंदा बैठा हुआ है। नो बर्ड के साइन को देखकर आप एक्सपेक्ट करते हैं कि यहाँ पे परिंदा नहीं हो सकता, लेकिन रियलिटी क्या है? परिंदा वहाँ मौजूद है। तो एक्सपेक्टेशन और रियलिटी में डिफरेंस आ गया। स्टूडेंट्स, एक और एग्जांपल आपको देती हूँ। आपके फादर बाहर काम से थके हुए घर आते हैं और घर आके देखते हैं कि आप लोगों ने काफ़ी लड़ाई झगड़ा शुरू किया हुआ है, आप सब बहन भाई लड़ रहे हैं और एक अजीब टेंशन की सिचुएशन क्रिएट की हुई है। तो आपके फादर कहते हैं, वाओ, मैं तो पहले ही बहुत थका हुआ था, घर आकर तो सारी थकावट उतर गई। तो क्या रियली उनकी थकावट उतर गई? नहीं, उनके वर्ड्स के लिटरल मीनिंग में और जो वो चाहते हैं कहना उनमें डिफरेंस है, यानी कि लिटरल मीनिंग में और एक्चुअल मीनिंग में डिफरेंस है। तो स्टूडेंट्स, irony यही होती है। Irony सरफेस मीनिंग और एक्चुअल मीनिंग या इंटेंडेड मीनिंग के डिफरेंस को कहते हैं, एक्सपेक्टेशन और रियलिटी के डिफरेंस को कहते हैं। तो स्टूडेंट्स, irony के जो हम ओरिजिन है पहले उसको देखेंगे। टर्म irony जो है ये इंग्लिश लैंग्वेज में स्टूडेंट्स सिक्सटीन सेंचुरी में जो है वो ये एंटर हुई और इसके root words French word irony और लैटिन वर्ड इरोनिया है, ठीक है। और ये तमाम टर्म्स जो हैं इन, इन दोनों रूट वर्ड्स का स्टूडेंट्स मतलब है फेक, यानी कि जाली, ठीक है। और ये सारी टर्म्स जो हैं ये एक ग्रीक कैरेक्टर से जो है वो ओरिजिनेट हुई हैं, जो अपने ओपोनेंट्स को शिकस्त देने के लिए अपनी एबिलिटीज़ को अंडरस्टेट करता था, ख़ुद को कमतर या इग्नोरेंट बनाकर पेश करता था, यानी छुपा रुस्तम बना रहता था और आखिरकार अपने ओपोनेंट्स को हरा देता था। तो स्टूडेंट्स, ये तो थी ओरिजिन इस टर्म की। अब हम इसकी डेफिनेशन को देखते हैं। Look at the slide. Irony is a figure of speech in which words are used in such a way that their intended meaning is different from the actual meaning of the words. It may also be a situation that may end up in a quite different way than what is generally anticipated. In simple words, it is a difference between the, between the appearance and reality. Irony relies on the difference between expectation and outcome.
तो स्टूडेंट्स, irony असल में एक ऐसी लिटरेरी डिवाइस है जिसमें अल्फाज का मतलूबा मतलब अल्फाज के असल मतलब से मुख्तलिफ होता है। कहा कुछ जाता है, मुराद कुछ और ली जाती है। तवक्को कुछ होती है, तवक्को कुछ और की जाती है, असल में हो कुछ और जाता है। यानी कि वर्ड के लिटरल मीनिंग और सरफेस मीनिंग में डिफरेंस होता है, एक्सपेक्टेशन और रियलिटी में डिफरेंस होता है। तो स्टूडेंट्स, ये होती है irony. अब irony की आगे डिफरेंट types हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। अब उन types को हम लोग देखते हैं। सबसे पहले वर्बल irony, जो कि एक कॉमन टाइप है इसकी और हम इसको एवरीडे लाइफ में अक्सर देखते रहते हैं। स्टूडेंट्स, वर्बल irony की डेफिनेशन देखें, it is a figure of speech in which the literal meaning of what someone says is different from and often opposite to what they actually mean. Verbal irony involves using words to mean the opposite of their literal definition, or in simpler term, verbal irony is saying one thing but meaning the opposite. Students, verbal irony, verbal irony असल में ऐसे लफ्ज़ को इस्तेमाल करना है जिनका लिटरल मीनिंग बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। मतलब लिखने वाला या कहने वाला, लिखने वाले या कहने वाले की नीयत या मतलब उसके अल्फाज से बिल्कुल उलट होता है। अक्सर लोग इसको सार्केज्म के साथ जो है वो मिसअंडरस्टैंड करते हैं, जबकि सार्केज्म का मतलब मकसद जो होता है स्टूडेंट्स वो इंसल्टिंग होता है, इंसल्ट करना होता है और ये बहुत ही बिटर सेंस में यूज़ होता है। जबकि irony का मकसद किसी चीज़ या बात को एम्फेसाइज करना होता है, प्रोमिनेंट करना होता है, ये एम्फेटिक पर्पस के लिए यूज़ होती है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब look at this example. What a great day, I crashed my car and lost my winning lottery ticket. अब डेफिनेटली कार क्रैश हो गई, लॉटरी विनिंग लॉटरी टिकट आपकी खो गई, तो ग्रेट डे तो नहीं हो सकता, लेकिन जो है ये आयरॉनिकली जो है ये कहा जा रहा है। फिर स्टूडेंट्स, अगर एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ कि कोई बहुत ही कोई इंसान जो है बहुत ही फुलिश बातें करता हो और वो बोले जाए बोले जाए और तो आप उसे कहो वाह वाह तुम तो बहुत जीनियस हो, तो डेफिनेटली इसका मतलब ये तो नहीं है कि वो जीनियस है, आप इस उसको आयरोनिकली जो है वो जीनियस कह रहे हो। ठीक है। और फिर स्टूडेंट्स इसी तरह से अगर हम लोग जो पॉलिटिशियन का कोई जलसा हो, वो जलसा कर रहा हो तो वहाँ पे देखें और लोग कम हो तो हम कहेंगे वाह वाह बड़ा क्राउड है भाई जलसे में। तो स्टूडेंट्स डेफिनेटली वहाँ पे बड़ा क्राउड तो नहीं है, ये तो आयरॉनिकली कहा गया, तो ये वर्बल irony हो जाती है। ठीक है। Look at the slide. It is reported that Lady Nancy Astor once said to Winston Churchill that if he were her husband, she would poison his tea.
In response, Churchill allegedly say, said, Madam, if I were your husband, I would drink it. देखें, लेडी नैन्सी ने विंस्टन चर्चिल से कहा कि अगर तुम मेरे हस्बैंड होते तो मैं तुम्हारी चाय में जहर मिला देती। तो चर्चिल ने रिस्पॉन्स में कहा कि अगर मैं आपका हस्बैंड होता तो मैं इसे पी लेता। अब ये दो इसके मीनिंग डेफिनेटली ये नहीं निकलते कि उसके हाथ की बनाई हुई चाय वो पी लेता। इसका मतलब ये निकलता है कि आपके शोहर होने से बेहतर था कि मैं वाकई मर जाता। तो कहना उसके लिटरल मीनिंग्स कुछ हैं, लेकिन इंटेंडेड मीनिंग्स उसके कुछ हैं। तो ये डिफरेंस जो है, ये irony वर्बल irony कहलाता है। जी स्टूडेंट्स नेक्स्ट टाइप है irony की situational irony. Situational irony occurs when the outcome of a circumstance or action does not match our expectations. Situational, situational irony is when the outcome of a situation is totally different from what people expect. Students situational irony तब होती है जब एक्सपेक्टेशन और रियलिटी में फ़र्क होता है। आप एक्सपेक्ट कुछ और करते हो मगर रियलिटी में कुछ और होता है। इमेजिन करें एक टीचर टेस्ट में फ़ेल हो जाए। स्टूडेंट्स आप एक्सपेक्ट तो नहीं करोगे कि टीचर टेस्ट में फ़ेल हो जाए, लेकिन आपकी एक्सपेक्टेशन में और रियलिटी में फ़र्क आ गया। स्टूडेंट्स आपने हेयर एंड टॉर्टाइज की स्टोरी जो है वो बहुत शुरू से पढ़ते आ रहे हैं। आप एक्सपेक्ट करते हैं कि क्या जो खरगोश से कछुआ जीत सकता है, लेकिन ऐसा हुआ, रियलिटी कुछ और हुई, कछुआ जीत गया, आपकी एक्सपेक्टेशन से रियलिटी डिफरेंट हुई। ठीक है स्टूडेंट्स, फॉर एग्जाम्पल कोई मैरिज काउंसलर है, ठीक है, और वो अपनी बीवी को डाइवोर्स दे रहा हो, तो आप एक्सपेक्ट तो नहीं करोगे कि जो मैरिज काउंसलर है वो अपनी बीवी को डाइवोर्स दे सकता है, उसकी तो शादी बहुत ज़्यादा कामयाब होनी चाहिए। या फिर कभी पुलिस स्टेशन के बारे में तो आप एक्सपेक्ट नहीं करते कि उसको डाकू लूट के ले जाएं, और अगर उसको डाकू लूट के ले जाएं तो आपकी एक्सपेक्टेशन कुछ थी, रियलिटी कुछ और हो गई। या फिर स्टूडेंट्स आप देखें कहीं बोर्ड लगा हुआ है नो पार्किंग, और वहाँ पे एन उसके नीचे गाड़ी किसी ने पार्क की हो, तो फिर क्या होगा? एक्सपेक्ट कुछ और कर रहे हैं आप, रियलिटी कुछ और है। ठीक है स्टूडेंट्स, फिर स्टूडेंट्स अगर आप देखें लोग फिटनेस सेंटर जा रहे हैं, फिटनेस सेंटर जो है वो थर्ड फोर्थ फ्लोर पे जाकर है, तो लोग उसको वहाँ तक जाने के लिए एस्केलेटर यूज़ कर रहे हैं, तो ये डेफिनेटली सिचुएशनल irony है कि आप कैलोरीज बर्न करने के लिए जा रहे हो वहाँ पे, लेकिन आप स्टेयर्स यूज़ करने की बजाय एस्केलेटर यूज़ कर रहे हो, तो एक्सपेक्टेशन में और रियलिटी में फ़र्क आ गया। आपने स्टूडेंट्स बटन बटन स्टोरी पढ़ी होगी, वो औरत किसी अननोन बंदे की डेथ एक्सपेक्ट कर रही थी, लेकिन रियलिटी क्या हुई, उसका अपना हस्बैंड जो है वो बटन पुश करने से मर गया। तो एक्सपेक्टेशन और रियलिटी में फ़र्क आ गया। ये होती है सिचुएशनल irony. स्टूडेंट्स, irony को urdu में सितम ज़रीफ़ी कहते हैं। तो ये होती है सितम ज़रीफ, ज़रीफ़ी हालात की, सिचुएशन की। ठीक है, हम एग्जाम्पल देखें यहाँ पे स्लाइड पे। For example, if you go sightseeing anywhere in the world today, you will see crowd of people who are so busy taking cell phone pictures of themselves in front of the site that they don't actually look at what they came to see with their own eyes. This is ironic, specifically situational irony. Students, आप कहीं जाते हो किसी वर्थ सीइंग प्लेस पे, आप वहाँ पे जाके देखो लोग उस जगह को देखने आए हैं, लेकिन वहाँ पे क्या कर रहे हैं, वो अपनी सेल्फियाँ ले रहे हैं, बजाय इसके कि उन उस जो प्लेस है उसको उसकी फ़ोटोग्राफ्स लेने के या उसको देखने के उस बजाय वो ख़ुद की सेल्फियाँ ले रहे हैं, ख़ुद से बातें कर रहे हैं, अपना मोबाइल यूज़ कर रहे हैं। तो ये एक सिचुएशनल irony है। Students, look at this picture, perfection. Definitely ये कोई ऑफिस होगा किसी ऐसी चीज़ का जिसमें किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट की या सर्विसेज की को बिल्कुल परफेक्टली प्रोवाइड किया जाता होगा, तो परफेक्शन। लेकिन यहाँ पे परफेक्शन भी परफेक्ट नहीं है, तो ये भी एक सिचुएशनल irony है। स्टूडेंट्स, लिटरेचर में अगर हम इसकी एग्जांपल देखें तो rime of ancient mariner Samuel Taylor Coleridge की पोएम है जिसमें वो कहता है water water everywhere nor any drop to drink. हर तरफ पानी ही पानी है लेकिन पीने के लिए कतरा भी नहीं। तो ये सितम ज़रीफ़ी नहीं है क्या? ये सिचुएशनल irony है। हर तरफ पानी है लेकिन पानी पीने के लिए नहीं है। रियलिटी क्या है? एक्सपेक्टेशन और रियलिटी में डिफरेंस। इसके अलावा स्टूडेंट्स, ओ हेनरी की फेमस शॉर्ट शॉर्ट स्टोरी है द गिफ्ट ऑफ मेजाए। उसमें क्या होता है कि हस्बैंड अपनी घड़ी बेच देते हैं अपनी बीवी के खूबसूरत और लंबे बालों के लिए कंघी खरीदने के लिए, और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बीवी अपने हस्बैंड की घड़ी की चेन लेने के लिए अपने बाल कटवा के बेच देती है। ठीक है, तो जब वो उसके लिए लेके आता है कॉम्ब, तो उसकी एक्सपेक्टेशन क्या होती है कि वो उसके बाल, वो उस कॉम्ब से अपने बालों को कंघी करेगी, लेकिन वो रियलिटी आके क्या देखता है कि उसके तो बाल ही कट चुके हैं, वो तो बाल ही कटवा चुकी है। और वो लड़की, उसकी बीवी जो चेन लेके बैठी है उसके लिए कि वो उसकी घड़ी में चेन वो यूज़ करेगा घड़ी के साथ, जब वो देखती है कि वो तो अपनी घड़ी ही बेच चुका है उसकी कॉम्ब लेने के लिए। तो स्टूडेंट्स उसकी एक्सपेक्टेशन कुछ थी, रियलिटी उसको कुछ फेस करना पड़ी। तो ये भी सिचुएशनल irony है। ठीक है स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स इसके बाद जो तीसरी इसकी टाइप है, इंपॉर्टेंट टाइप, वो है dramatic irony. Students dramatic irony तब होती है जब ड्रामा में या नॉवल में कैरेक्टर जो है वो कम जानता हो जबकि ऑडियंस या रीडर ज़्यादा जानते हो। ठीक है, यानी कि ऑडियंस या रीडर जो है वो कैरेक्टर जो ड्रामा में या नॉवल में कैरेक्टर मौजूद है उससे कहीं ज़्यादा उनका नॉलेज हो ऑडियंस या रीडर्स का। Dramatic irony is when your audience has more information than the, than your character in a story. This nifty literary device, device became popular in Greek tragedy and true to the genre, the different point of view and often leads through the tragic outcomes. Students, ये ग्रीक ट्रेजेडी से पॉपुलर हुई और ये असल में इसका जो आउटकम होता है वो ट्रेजिक होता है। इसको समझाने के लिए मैं आपको एग्जांपल देती हूँ। अगर आप कोई प्ले देख रहे हो और हीरो जो है वो रूम में बैठा है, ठीक है, डोर नॉक होता है, ऑडियंस जानते हैं कि डोर नॉक करने वाला मर्डरर है जो हीरो का मर्डर करने आया, लेकिन हीरो नहीं जानता, वो जाके दरवाज़ा खोलता है क्योंकि वो नहीं जानता। ठीक है स्टूडेंट्स, या फिर आप एक और एग्जांपल देखें, किसी मूवी या नॉवल या प्ले में कुछ पैसेंजर्स बस में सफ़र कर रहे हैं और हम यानी कि ऑडियंस या रीडर जानते हैं कि जिस सड़क सड़क पर वो जा रहे हैं वो आगे लैंड स्लाइडिंग की वजह से डैमेज है, तो रीडर या ऑडियंस के दिल खौफ से भर जाएंगे कि अब इनका क्या होगा, ये तो मर जाएंगे, ये तो गिर जाएंगे, क्योंकि वो जानते हैं कि आगे क्या होने वाला है, वो तो इनके दिल खौफ से भर जाएंगे। मगर पैसेंजर जानता है, जानते हैं ना ड्राइवर जानता है, यानी कि कैरेक्टर जो नॉवल या प्ले में मौजूद है वो नहीं जानते, लेकिन ऑडियंस या रीडर जानते हैं। तो ये स्टूडेंट्स ड्रामेटिक irony और इसका अल्टीमेट एंड जो होता है, ये जो इसका आउटकम होता है वो अक्सर ट्रेजिक आउटकम होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, आप इसकी जो फेमस एग्जांपल लिटरेचर में हम लोग देख सकते हैं वो स्टूडेंट्स ओथेलो की है, शेक्सपियर का जो फेमस प्ले है ओथेलो। हम रीडर्स या ऑडियंस जानते हैं कि इयागो जो है वो साजिश कर रहा है, डेस्डिमोना लॉयल है ओथेलो के साथ, लेकिन ओथेलो नहीं ये चीज़ जानता, ठीक है। और इसका क्या होता है कि अल्टीमेटली वो उसका ट्रेजिक एंड की तरफ उसको ले जाती है ये irony, ठीक है। इसके अलावा स्टूडेंट सिचुएशनल irony में मैंने आपको एक एग्जांपल दी थी द गिफ्ट ऑफ मेजाई की। ये सिचुएशनल irony भी है, ये ड्रामेटिक irony भी है। एक तरफ हम रीडर्स जानते हैं कि जिस अपनी बीवी के लिए वो कॉम्ब ख़रीद रहा है अपनी वॉच बेच के, वो तो अपने बाल सेल कर चुकी है, ठीक है। और हम ये भी जानते हैं कि जो लड़की उसकी बीवी जो है उसके लिए घड़ी के लिए चेन खरीद रही है, जबकि उसका हस्बैंड तो चे घड़ी बेच चुका है वो उसके बालों के लिए कॉम्ब लेने के लिए। हम जानते हैं, लेकिन दोनों कैरेक्टर्स ये बात नहीं जानते। तो characters know less than the reader और ऑडियंस, ठीक है। तो ये होती है स्टूडेंट्स ड्रामेटिक irony. स्टूडेंट्स इसके बाद जो इम्पोर्टेंट टाइप है irony की वो है सोक्रेटिक irony. स्टूडेंट्स ये सोक्रेटिस जो फिलोसफर है, he was very great Greek philosopher, उसके नेम से ये irony एसोसिएटेड है। स्टूडेंट्स सोक्रेटिस का मेथड ऑफ टीचिंग क्या था? उसका मेथड ऑफ टीचिंग ये था कि वो अपने इर्द गिर्द बहुत से नौजवानों को जमा करता और उनसे क्वेश्चनिंग करता था, ठीक है, और ऐसे जाहिर करता था कि जैसे वो इनके जवाब खुद नहीं जानता, मगर डेफिनेटली जाहिर है कि वो एक फ़िलासफ़र था और जानता था उनके क्वेश्चन क्वेश्चंस के जो है वो क्वेश्चनिंग वो कर, जो करता था उनके आंसर वो जानता था, मगर वो ऐसा क्यों करता था? ताकि लोग बैठे और इन सवालों के बारे में सोचें, और जब वो जवाब देते तो वो उनसे और क्वेश्चन करता और क्वेश्चनिंग करता, ठीक है। फिर इस तरह से स्टूडेंट्स नौजवानों में थिंकिंग हैबिट डेवलप होने लगी। थिंकिंग हैबिट जब डेवलप होने लगी फिर क्या हुआ, रूलर्स ने सोक्रेटिस को मर्डर तो नहीं करवाया मगर उसे जहर पीने पे मजबूर कर दिया, क्योंकि उनका ख्याल था कि अगर यूथ में सोचने और गौर फिक्र करने की सलाहियत पैदा हो गई तो ये तो उनके लिए बहुत डेंजरस होगा। स्टूडेंट्स ये तो एक सेपरेट टॉपिक ऑफ डिस्कशन है, तो हम सोक्रेट सोक्रेटिक irony के बारे में बात कर रहे थे। Socratic irony is when you pretend to be ignorant to expose the ignorance or inconsistency of someone else. Students, Socratic irony उस वक्त होती है जब आप किसी और की इग्नोरेंस को एक्सपोज करने के लिए खुद को इग्नोरेंट जो है वो जाहिर करते हो। आप ये जाहिर करते हो कि मैं कुछ नहीं जानता, ठीक है। इस तरह से आप दूसरे बंदे की जो है इग्नोरेंस उसको एक्सपोज करते हो, ठीक स्टूडेंट्स, और ये जो है इस टाइप की irony का आइडियल यूज़ अदालत में नज़र आता है, जब लॉयर सब जानता है मगर विटनेस से क्वेश्चनिंग करते हुए ऐसे शो करता है जैसे ही नोज नथिंग। और स्टूडेंट्स इसका हम डेली लाइफ में भी काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस देखते हैं, जब औरतें किसी से कुछ बात उगलवानी होती है तो वो ऐसे शो करती हैं जैसे इन्हें कुछ पता ही नहीं है, इस तरह से वो बड़ी बातें उगलवा लेती हैं दूसरों से। और स्टूडेंट्स ये मैनिपुलेटिव पर्पस के लिए यूज़ की जाती है सोक्रेटिक irony जो होती है। फिर स्टूडेंट्स उसके बाद कॉस्मिक irony, कॉस्मिक irony, ये irony स्टूडेंट्स इसको irony ऑफ फेट भी कहते हैं। इसमें fate actually fate plays major role. क्या होता है कि किस्मत की वजह से जो है सिचुएशन रिवर्स हो जाती है, सिचुएशन बदल जाती है। तो आप एक्सपेक्ट कुछ कर रहे होते हो लेकिन किस्मत कुछ ऐसा रोल प्ले करती है कि जो आउटकम होता है आपकी किसी सरकमस्टांस का वो बिल्कुल ऑपोजिट होता है आपकी एक्सपेक्टेशन से, लेकिन इसमें जो है वो किस्मत का रोल काफ़ी ज़्यादा होता है। Cosmic irony is sometimes called irony of fate. Cosmic irony is irony involving fate. Irony is when a situation is opposite of what is expected and sometimes it is strangely amusing और so incredible that is nearly unbelievable. तो स्टूडेंट्स कॉस्मिक irony जो होती है उसमें फेट का रोल होता है। एक्सपेक्ट आप कुछ करते हो लेकिन किस्मत जो है वो आपको कुछ दे देती है, ठीक है। और इसकी बेस्ट एग्जाम्पल थॉमस हार्डी का नॉवल जो Tess of the Tess of the D'Urbervilles है, उसमें जो टेस है मेन कैरेक्टर, वो लड़की इनोसेंट होने के बावजूद सब कुछ खो देती है, अपनी ज़िंदगी, अपनी जो ऑनर, सब कुछ जो है वो खो देती है। तो ये किस्मत की वजह से, ठीक है। रीडर एक्सपेक्ट नहीं करता कि इनोसेंट है लड़की तो उसके साथ ऐसा कुछ हो सकता है, लेकिन फेट रोल अपना प्ले करती है और रियलिटी कुछ और हो जाती है। और नॉवल एंड होता है इन लाइंस के साथ कि justice was done and the president of the immortals had ended his sport with Tess. तो स्टूडेंट्स ये थी irony और irony की types. तो स्टूडेंट्स ये लफ्ज़ आयरन नहीं है, irony नहीं है, इसको आप प्रोनाउंस करेगो, करेंगे E Y E I R U N N double E, irony, ठीक है। तो इसको आप आयरन या irony के साथ जो है वो मिसअंडरस्टैंड मत करिएगा। स्टूडेंट्स I hope कि आपको irony की समझ आ चुकी होगी। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।